नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, Pakistan के पत्रकार ने एक बड़ा खुलासा किया है पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari को लेकर के। आपको बता दें कि एक इंटरव्यू बहुत ही ज्यादा वायरल हो रहा है, जिसमें कि पाकिस्तानीपत्रकार Nusrat Mirza ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि Hamid Ansari के बुलावे पर वो भारत आए थे और भारत आकर उन्होंने ISI के लिए जासूसी की थी। इतना ही नहीं, उनका ये भी कहना है कि खुद Hamid Ansari ने उनका स्वागत किया था। इसी के साथ ही भारत के करीब छप्पन सांसदों ने उनकी मदद की थी इसके लिए, और उन्होंने करीब पंद्रह शहरों में जाकर के जो जानकारियां हैं होती हैं, खुफिया जानकारियां, वो इकट्ठा की है। इसी के साथ ही अब लगातार सोशल मीडिया पर भी लोग Hamid Ansari को लेकर के भड़क चुके हैं और लगातार इसको लेकर के हंगामा मचा हुआ है सोशल मीडिया पर। लोग ये कह रहे हैं कि जिस तरीके से ISI के एजेंट के द्वारा यह खुलासा किया गया है कि खुद Hamid Ansari ने उन्हें भारत आकर के यहाँ की खुफिया जानकारियां ISI को देने के लिए मजबूर किया है और खुद उन्होंने न्योता दिया है, तो इससे कहीं ना कहीं भारत की जो सुरक्षा व्यवस्था है उस पर सवाल उठाए जा रहे हैं। और साथ ही जहां Hamid Ansari को लेकर के इस बात को के लिए कोसा जा रहा है, तो वहीं कांग्रेस पार्टी को भी निशाना बनाया जा रहा है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने ही दो बार उन्हें उपराष्ट्रपति बनाया था। यानी कि सीधे तौर पर इसमें कांग्रेस पार्टी की भी गलती निकाली जा रही है और ये कहा जा रहा है कि आखिर कांग्रेस पार्टी ने उन्हें दो बार मौका क्यों दिया कि देश की सुरक्षा व्यवस्था के साथ वो खिलवाड़ करे। इसी के साथ ही सोशल मीडिया पर लोगों का ये भी कहना है कि अगर उन्होंने इस तरीके से कार्य किया है तो उन्होंने उपराष्ट्रपति पद की गरिमा को कलंकित किया है और इसके लिए उन्हें सजा भी मिलनी चाहिए। इसी के साथ ही आपको बता दें, सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री Narendra Modi के द्वारा दिया गया वो भी भाषण वायरल हो रहा है, जब उन्होंने Hamid Ansari के फेयरवेल के दौरान दिया था और इशारों ही इशारों में बहुत सारी बातें Hamid Ansari को लेकर के कही थी। और उन्होंने कहा था कि आपका ये जो दस साल का कार्यकाल है कितना मुश्किल भरा वक्त रहा होगा, जब आपने सिर्फ और सिर्फ संविधान को देखते हुए कानून व्यवस्था चलाई। अंदर तो आपके बहुत सारी छटपटाहट रही होगी, लेकिन आप संविधान के अनुसार चलने का पूरा प्रयास किया आपने। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि अब आप इस चीज से आजाद हो चुके हैं, तो जो आपकी व्यक्तिगत चीजें हैं, जो आपका व्यक्तिगत विचार है, उसको लेकर भी आप आगे चल सकते हैं। जिस तरीके से उनको देखा गया था कि जहां गणतंत्र दिवस के अवसर पर तिरंगे को सभी लोग सलामी दे रहे थे, तो इस दौरान उन्होंने तिरंगे का अपमान किया था, यानी कि उन्होंने तिरंगे को सलामी नहीं दी थी। इसी के साथ ही वो योग दिवस पर भी गायब रहे थे और साथ ही वो अपने किताब को लेकर भी चर्चाओं में घिरे रहे थे। इसको लेकर भी पहले से ही Hamid Ansari के रोल पर सवाल उठ रहा था, लेकिन जिस तरीके से Pakistan के पत्रकार ने यह खुलासा किया है तो अब ये सवाल और भी गहराता जा रहा है। आपको बता दें, इससे पहले 2019 में रॉ के एक अधिकारी एन के सूद ने पीएम Modi को चिट्ठी लिखी थी और ये कहा था कि Hamid Ansari के रोल की जांच की जानी चाहिए, क्योंकि उसकी वजह से जो दो तीन देशों में जिस तरीके से रॉ के एजेंट थे उनको पकड़ा गया था और एक अधिकारी को भी किडनैप किया गया था, ये भी बात सामने आई थी, तो इसकी जांच की जानी चाहिए। यह लेटर में लिखा गया था एन के सूद के द्वारा और उन्होंने कई बार इसको लेकर के सवाल भी उठाए थे, जिसका पुराना यानी कि तीन साल पुराना ट्वीट एन के सूद का इस समय वायरल हो रहा है और लोग इसको भी रिट्वीट कर रहे हैं और सवाल पूछ रहे हैं Hamid Ansari और इसी के साथ ही साथ कांग्रेस पार्टी से। आपको बता दें, Pakistan के मशहूर कॉलमनिस्ट Nusrat Mirza के एक इंटरव्यू में कई हैरान करने वाले खुलासे किए गए हैं। आपको बता दें, पाकिस्तानीपत्रकार और यूट्यूबर शकील चौधरी को रविवार यानी 10 जुलाई को दिए गए इंटरव्यू में Nusrat Mirza ने यह दावा किया है कि उन्होंने 2005 से लेकर 2011 के बीच भारत के दौरे के दौरान Pakistan की खुफिया एजेंसी ISI के लिए कई जानकारियां जुटाई थी। साथ ही उन्हें पूर्व राष्ट्रपति Hamid Ansari और मिली गैजेट अखबार के मालिक जफरुल इस्लाम खान ने भारत में आमंत्रित किया था। वहीं सोशल मीडिया में उनका ये इंटरव्यू खूब वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि मैंने पांच बार भारत की यात्रा की, 2005 में चंडीगढ़ का दौरा किया और 2006 में हैदराबाद, बेंगलुरु और चेन्नई का दौरा किया। इसके बाद मैंने कोलकाता, पटना और अन्य स्थानों का भी दौरा किया। आपको बता दें कि पत्रकार मिर्जा ने यह भी कहा कि जिस समय भारत में कांग्रेस का शासन था उस समय वो आतंकवाद पर हुए एक सेमिनार में शामिल होने के लिए भारत गए थे। उनके शब्दों में ये कहा गया कि 2010 में मुझे पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari ने आतंकवाद पर हुए एक सेमिनार में आमंत्रित किया था। हालांकि मैं मानता हूं कि हम भी बहुत बड़े एक्सपर्ट नहीं हैं, लेकिन हम मुगल हैं, हमने सदियों तक भारत में राज किया है। मैं उनकी संस्कृति को समझता हूं, हम वहां के हालात से अच्छी तरह वाकिफ हैं।
हम उनकी कमजोरियों के बारे में जानते हैं, लेकिन मसला ये है कि मैंने भारत के बारे में जो भी जानकारी इकट्ठा की थी उसका इस्तेमाल Pakistan में अच्छे नेतृत्व की कमी के कारण नहीं हो पा रही है। साथ ही Pakistan में ऐसा कोई शख्स नहीं है जो मेरे तजुर्बे से इत्तेफाक रखे। आपको बता दें कि साथ ही Nusrat Mirza ने कहा कि भारत की यात्राओं के दौरान एकत्र की गई जानकारी का ठीक ढंग से उपयोग नहीं करने के लिए Pakistan की राजनीति को जिम्मेदार ठहराया। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि क्या आप जानते हैं कि Pakistan में क्या समस्या है? जब कोई नया चीफ आता है तो वो पिछले चीफ द्वारा किए गए सभी कार्यों को दरकिनार कर नए सिरे से कार्य शुरू करता है। साथ ही मिर्जा ने कहा कि साल 2011 में वो मिली गैजेट के जफरुल इस्लाम के न्योते पर भारत पहुंचे थे। भारत दौरे से लौटकर जब Pakistan गए तब उन्हें उस समय ISI के रिटायर हो रहे डीजीएसआई के ने कहा कि जो भी जानकारी उन्होंने इकट्ठा की वो ISI के नए चीफ जनरल कियानी को दे। मिर्जा ने बताया कि इस पर मैंने कहा कि मैं उन्हें जानकारी नहीं दूंगा, आप खुद कियानी को ये जानकारी दे दें। मालूम हो कि साल 2011 में केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी। साथ ही जब इंटरव्यूअर चौधरी ने कहा कि वो एकेडमिक एक्सपर्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो मिर्जा ने कहा कि देखिए, उनके पास 29 राज्य हैं, मैंने उसमें से 15 राज्यों का दौरा किया है। उस वक्त लोकसभा और राज्यसभा के 56 मुस्लिम सदस्य थे। मेरी उन सभी के साथ अच्छी दोस्ती थी, वे बहुत मददगार थे। ऐसा नहीं है कि भारत का कोई शोध या लिखित कार्य नहीं हुआ है, हमारे पास 60 के दशक की किताबें भी मौजूद हैं। आपको बता दें, उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि 56 मुस्लिम सांसदों ने उनकी मदद की है। इसी के साथ ही बातचीत के दौरान चौधरी ने कहा कि पाकिस्तानी पत्रकारों को भारत की बुनियादी जानकारी भी नहीं है। तब उन्होंने कहा कि एक बार एक वरिष्ठ पत्रकार ने कहा था कि भारत के 40 राज्यों में अलगाववादी आंदोलन चल रहे हैं। जब उन्हें सही करने की कोशिश की गई थी तब भारत में केवल 29 राज्य हैं। तो इस पर नाराज हो गए और कहा कि हमें इसकी बखूबी जानकारी है। मिर्जा ने इसका जवाब दिया कि मुझे पता है कि अलगाववादी आंदोलन कहाँ हो रहे हैं, लेकिन कोई भी इस जानकारी का फायदा नहीं उठा पाया और ना ही इसको लेकर के जिस तरीके से भारत के सभी क्षेत्रों में अलगाववादी आंदोलन हो रहे हैं इस बारे में कोई संदेह नहीं है। मैंने कहा था कि भारत में 26 आंदोलन चल रहे थे, लेकिन किसी ने कहा कि अब 67 ऐसे आंदोलन हैं। मुख्य आंदोलन कश्मीर और बंगाल में ही हो रहे हैं, लेकिन ये भी बहुत प्रभावी नहीं है क्योंकि कोई उनकी मदद नहीं कर रहा है। आपको बता दें, साथ ही मिर्जा ने इंटरव्यू के दौरान ये दावा किया है कि 2008 में मुंबई हमले में Pakistan का हाथ नहीं था।
उन्होंने कहा कि Pakistan ने 26/11 में कोई भूमिका नहीं निभाई। यहां तक कि भारत के विशेषज्ञ भी कहते हैं कि ये अंदर का काम था। उन्होंने पत्रकार अमरेश मिश्रा द्वारा लिखे गए लेखों का उल्लेख भी किया, जो 26/11 के हमले में Pakistan को क्लीन चिट देने और उनके अपराध पर पर्दा डालने के लिए जाने जाते हैं। साथ ही उनकी रिपोर्ट को मिर्जा ने मीडिया हाउस ने दोबारा प्रकाशित किया था। इसी के साथ ही मिर्जा ने यह दावा किया था कि Pakistan को दोष देना, उनकी छवि खराब करना भारत की सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। आपको बता दें, वहीं सोशल मीडिया पर भी लोग भड़के हुए हैं और इसको लेकर के तमाम तरीके के ट्वीट कर रहे हैं और Hamid Ansari को लेकर के अपना गुस्सा भी जता रहे हैं। आपको बता दें, सोनम महाजन ने पाकिस्तानी पत्रकार के खुलासे को विस्फोटक बताया। उन्होंने ट्वीट किया और लिखा, पाकिस्तानी स्तंभकार Nusrat Mirza कांग्रेस के शासनकाल में कई बार भारत आए और अब कैमरे पर खुलेआम दावा कर रहे हैं कि वो भारत में मिली जानकारियों को ISI के पास किया करते थे। साथ ही उनका दावा है कि Hamid Ansari और मिलिट्री गजट के जफरुल इस्लाम खान ने उन्हें न्योता दिया था। आपको बता दें, साथ ही भारतीय खुफिया एजेंट रॉ के पूर्व अधिकारी एन के सूद के Hamid Ansari के खिलाफ लगाए गए आरोपों को भी इस समय सोशल मीडिया पर लोगों के द्वारा याद किया जा रहा है, जब एन के सूद ने 2019 में पीएम Modi को एक खत लिखा था और Hamid Ansari के रोल की जांच की मांग की थी। आपको बता दें, इस खत में लिखा गया था कि भारतीय अधिकारी संदीप कपूर के अपहरण को भी जिक्र करते हुए याद दिलाया गया था। इसी के साथ ही सूद ने यह भी खुलासा किया था कि रतन सहगल अक्सर उन्हें डराया करते थे और इसी मामले में Hamid Ansari ने लापरवाही भी बरती थी। Hamid Ansari के सहयोगी रतन सहगल ने ही वैज्ञानिक नाम्बी नारायणन को साजिश में फंसाया था। ये सारी बातें इस खत में लिखी गई थी जो कि पीएम को दी गई थी। इसी के साथ ही आपको बता दें, पत्रकार दीपक चौरसिया ट्वीट कर लिखते हैं, कभी तिरंगे का अनादर किया तो कभी योग दिवस से गायब रहे। Hamid Ansari पर पाकिस्तानी पत्रकार के मुताबिक ISI को खुफिया सूचना जुटाने में परोक्ष रूप से मदद करने का आरोप है। अगर ये आरोप सही होता है तो Hamid Ansari ने उपराष्ट्रपति पद की गरिमा को कलंकित किया है। आपको बता दें, इसी के साथ ही BJP नेता मेजर सुरेंद्र पुनिया लिखते हैं, चौंकाने वाला और राष्ट्र विरोधी खुलासा, भारत पर जासूसी करने वाले पाकिस्तानी पत्रकार नुसरत का कहना है कि उन्हें पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari ने आमंत्रित किया था। पूर्व रॉ अधिकारी एन के सूद ने दावा किया है कि श्री अंसारी ने तेहरान में रॉ एजेंटे को का भी पर्दाफाश किया। कांग्रेस ने उन्हें 10 साल के लिए उपाध्यक्ष बनाया और वो भारत में सुरक्षित महसूस नहीं करता है।
साथ ही ऋषि बागरी ने पीएम Modi के उस रहस्यमयी भाषण को याद किया जिसमें पीएम ने उपराष्ट्रपति Hamid Ansari के फेयरवेल के दौरान दिया था। आपको बता दें, पीएम Modi ने इशारों ही इशारों में बहुत कुछ बयां किया था Hamid Ansari के कार्यों को लेकर के। आपको बता दें, ऋषि बागरी ट्वीट कर लिखते हैं, पीएम Modi ने अपने विदाई भाषण के दौरान Hamid Ansari के करियर को सही ढंग से बयां किया। पीएम Modi के पास इन सभी ठगों की पहचान कर उन्हें किनारे करने का अच्छा विजन है। वहीं विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता विनोद बंसल लिखते हैं, उपराष्ट्रपति ही जासूसों का पनाहगार हो तो भला कोई विश्वास किस पर करे। वैसे Hamid Ansari के कारनामे किसी से नहीं छुपे हैं। हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari को लेकर एक Pak पत्रकार और जासूस द्वारा चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। आपको बता दें, जिस तरीके से लगातार यह खुलासा किया गया है Pakistan के पत्रकार और ISI के एजेंट के द्वारा कि कैसे वो Hamid Ansari के न्योते पर भारत आता है। और बड़ी हैरान करने वाली बात है कि कांग्रेस के शासनकाल में एक पाकिस्तानीपत्रकार आता है Hamid Ansari के बुलावे पर, जो कि उस समय उपराष्ट्रपति हुआ करते थे, और 15 राज्यों में घूमकर वो जानकारी जुटाता है और इसी के साथ ही उन जानकारियों को, यानी कि खुफिया जानकारियों को Pakistan के खुफिया एजेंसी को सौंप देता है, जिससे कि देश की सुरक्षा को लेकर भी तमाम तरीके के खतरे पैदा होते हैं। इसको लेकर के लोग सोशल मीडिया पर भड़के हुए हैं और अपने रिएक्शंस भी दे रहे हैं। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।